हेलो स्टूडेंट, सभी को मेरा नमस्कार। फिर आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं और जो नया टॉपिक हमारा आज का है वो part number two about muscles के बारे में है। और पिछले वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन देखा था मसल्स का। आज हम क्या करते हैं, मसल्स के टाइप्स देखते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होगा क्या, types of muscles. Types of muscles. सबसे पहले आप ये समझिए कि टाइप्स ऑफ मसल्स का मतलब क्या है। तो टाइप्स का मतलब प्रकार होता है, मसल्स का मतलब पेशियां होती है। तो हमारी बॉडी के अंदर पेशियों के प्रकार ढूंढेंगे हम, कितने प्रकार के जो है पेशियां हमारी बॉडी में मिलती है। तो देखिए, हमारी बॉडी में अगर पेशियों के टाइप्स हम देखें तो मैं बनाता हूं यहां पर उनके टाइप्स के लिए एक चेकर बोर्ड, और आप देख पा रहे हैं मैंने यहां पर तीन बनाए हैं, वन, टू और थ्री। तो पहले प्रकार की जो मसल्स हैं उसको मैं यहां लिखता हूं स्ट्राइटेड मसल्स। पहले प्रकार की मसल्स को मैंने लिखा है स्ट्राइटेड मसल्स। दूसरे प्रकार की जो मसल्स है मैंने उसको लिख दिया अनस्ट्राइटेड मसल्स। और तीसरे प्रकार की जो है उस मसल्स को मैंने लिख दिया कार्डियक, कार्डियक मसल्स। सबसे पहले ये देखिए कि स्ट्राइटेड मसल्स का मतलब क्या होता है, अनस्ट्राइटेड का मतलब क्या होता है, कार्डियक का मतलब क्या होता है। तो स्ट्राइटेड मसल्स है, इस स्ट्राइटेड का मतलब होता है रेखित और मसल्स का मतलब पेशियां। तो पहले प्रकार की जो मसल्स हैं उन्हें हम हिंदी में कहेंगे रेखित पेशियां। अन का मतलब ए होता है और स्ट्राइटेड का मतलब रेखित होता है, तो अरेखित पेशियां हो गया हमारे दो नंबर का टॉपिक। तीसरे प्रकार की हम कार्डियक देखते हैं और कार्डियक को हम विज्ञान की भाषा में, कार्डियक जो है विज्ञान की भाषा में बोला जाता है, लेकिन इसे हम इंग्लिश में हार्ट बोलते हैं और हिंदी में हृदय कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये हृदय पेशियां हो गई।
यानी हृदय की दीवारों में जो पेशियाँ होती है उन्हें हम कार्डियक मसल्स कहते हैं। तो तीन तरह की पेशियाँ मैंने यहाँ पर ड्रॉ की है, striated muscles, unstriated muscles and cardiac muscles. लेकिन अब इनके कुछ निकनेम हम देख लेते हैं, कुछ अदर्स नेम्स जो हैं उनको भी हम ढूंढ लेते हैं कि वो कौन से नेम हैं जिससे कि आपको कंफ्यूज ना होना पड़े और अगर उनके दूसरे नाम आ जाए तो आप भी क्वेश्चन को सोल्व कर सकें। सबसे पहले मैं स्ट्राइटेड मसल्स की बात करता हूं, तो इस मसल्स को और क्या कह सकते हैं? सबसे पहले कौन सी मसल्स? Striated muscles. तो स्ट्राइटेड मसल्स को हम और क्या कहते हैं? तो ये ऐसी मसल्स होती है जिनके ऊपर हमारी इच्छा का नियंत्रण होता है। आपकी जो अर्ज है, जो इच्छा है, जो अभिलाषा है, जो स्मृत, स्पृहा है, उसका इनके ऊपर जोर चलता है। तो इसलिए मैं इनको लिखूंगा वॉलेंट्री मसल्स। क्या कहूंगा इनको? वॉलेंट्री मसल्स कहूंगा। और जो दूसरे प्रकार की है, आगे वाली देखिए, अनस्ट्राइटेड मसल्स। चूंकि ये रेखित पेशियाँ थी, इसको मैंने उल्टा लिखा अरेखित पेशियाँ, तो वॉलेंट्री मसल्स हैं, तो ये इसके विपरीत नेचर वाली होगी, अपोजिट नेचर वाली होगी, इसलिए मैं इसको लिखूंगा इनवॉलेंट्री, इनवॉलेंट्री मसल्स। कौन से प्रकार की हो गई? इनवॉलेंट्री मसल्स हो गई। और ये वाली जो है इनको हम हार्ट मसल्स कहते ही हैं, क्योंकि यह हार्ट की वॉल में पाई जाती है, हृदय की दीवारों में पाई जाती है। अब यहां पर वॉलेंट्री जो है, इस शब्द का अर्थ ढूंढें तो हमें पता चलता है जिसके ऊपर हमारी इच्छा का नियंत्रण हो और जिस पे इच्छा का नियंत्रण होता है, यानी ऐच्छिक, और मसल्स का मतलब पेशियाँ। तो इन मसल्स को हम कहेंगे ऐच्छिक पेशियाँ। और इनवॉलेंट्री का मतलब होता है जिसके ऊपर आपकी इच्छा का नियंत्रण नहीं हो, तो उस इच्छा का नियंत्रण नहीं है तो उसको बोलेंगे हम अनैच्छिक, और मसल्स का मतलब पेशियाँ। और हार्ट मसल्स का मतलब आप जानते ही हैं, हृदय पेशियाँ। तो टाइप्स ऑफ मसल्स में हमने तीन कैटेगरी देखी। पहली striated muscles, also known as voluntary muscles, second unstriated muscles, also known as involuntary muscles, third वाली जो है मैंने कार्डियक मसल्स कहा है, उसी को मैंने हार्ट मसल्स लिखा है। अब हम ये देखते हैं कि ये कहाँ होती है, ये वाली कहाँ होती है और ये वाली कहाँ होती है। तो इनकी मैं पोजीशन देख लेता हूँ, पोजीशन हमारी बॉडी में कहाँ इनको ढूंढें कि वहाँ पर ये मिल जाए। तो देखिए सबसे पहले मैं पोजीशन की बात करूँगा इनकी। पोजीशन का मतलब स्थिति होती है भाई, कहाँ पर ये स्थित है। तो जो स्ट्राइटेड मसल्स है ये all are present on our bones, on bones.
कहां पर प्रेजेंट है? हमारी हड्डियों के ऊपर प्रेजेंट है। हमारे शरीर का जो ढांचा है वो किसका बना हुआ है? अस्थियों का बना हुआ है, हड्डियों का बना हुआ है। और इस, इस हड्डियों से बने हुए ढांचे को आप क्या बोलते हो? स्केलेटन बोलते हो। तो जो स्केलेटन के ऊपर मसल्स प्रेजेंट होती है उन्हें हम स्ट्राइटेड मसल्स कहते हैं। और जो चूंकि ये किसके ऊपर प्रेजेंट है? हमारे स्केलेटन के ऊपर प्रेजेंट है, यानी हमारी हड्डियों के ऊपर प्रेजेंट है, इसलिए, इसलिए एक तीसरा नाम मैं इसका और लिखता हूं, और वो तीसरा नाम है स्केलेटल मसल्स। और स्केलेटल को आप क्या बोलते हो? कंकाल बोलते हो। क्या बोलते हो? कंकाल। तो इनका तीसरा नाम और निकल आया यहां पर, जिसका नाम है कंकाल पेशियां। तीसरा नाम क्या हो गया? कंकाल पेशियां। अब यहां पर देखिए इसकी पोजीशन कहां होगी, तो इसकी पोजीशन होगी इंटरनल, इंटरनल ऑर्गन्स, यानी हमारे आंतरिक अंग, या मैं कहूं विसरल ऑर्गन्स। जो हमारे विसरल ऑर्गन्स हैं, जो हमारे आंतरांग हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपके, आ, आपके लंग्स हैं, आपकी लीवर है, आपकी ओविडक्ट है, आपकी यूरिटर है, आपकी रेस्पिरेटरी डक्ट है, आपका गोल ब्लेडर है, आपकी पेंक्रियाज है। तो मैंने बहुत सारे नाम लिए, यकृत का लिया, पित्ताशय का लिया, पित्त वाहिनी का लिया, यकृत वाहिनी का लिया, अग्नाशय वाहिनी का लिया, आपके शुक्र वाहिनी का ले लिया मैंने, अंड वाहिनी का नाम ले लिया, आहार नाल का नाम ले लिया। तो इनकी जो दीवारें हैं उन दीवारों में जो मसल्स प्रेजेंट होगी वो मसल्स किस प्रकार की होगी? वो अनस्ट्राइटेड टाइप की होगी, इनवॉलेंट्री मसल्स टाइप की होगी। अब हम इसकी पोजीशन देख लेते हैं थर्ड वाले की। अरे भाई इसका तो नाम से ही पता चल रहा है कि कार्डियक मसल्स कहाँ प्रेजेंट होगी, आपके कार्डियक पे होगी। और कार्डियक किसको बोलते हैं? आपके हार्ट को बोलते हैं, आपके दिल को बोलते हैं। तो दिल की दीवारों में जो मसल्स होगी वो क्या कहलाएगी? हृदय पेशियां कहलाएगी। तो मैं कह सकता हूं wall of heart, wall of heart, wall of your cardiac. जो आपका हृदय है उसकी दीवारें हैं, उन दीवारों में जो मसल्स मिलेगी उस मसल्स को हम कहेंगे कार्डियक मसल्स। ये हुई पोजीशन की बात। किसकी बात हुई? पोजीशन की बात। अब हम देखते हैं इसकी शेप की बात। क्या देखते हैं? शेप की बात देखते हैं। भाई शेप, शेप कैसी होती है?
शेप। तो शेप जो है इसके नाम में ही यहां पर देखिए मैंने लिखा है स्ट्राइटेड होती है। स्ट्राइटेड कैसी होती है? स्ट्राइटेड। और इसकी बात करें तो ये होती है स्पिंडल, स्पिंडल शेप्ड। और इसकी बात करें तो ये स्ट्राइटेड भी होती है प्लस ब्रांच्ड, इसमें स्ट्रक्चर नजर आती है, इंटरकैलरी डिस्क मिलती है इसमें। अच्छा, स्ट्राइटेड किसे कहेंगे? तो देखिए यहां पर ये मैंने एक मसल फाइबर ले लिया और इस मसल फाइबर को जब हम देखें तो इसमें इस तरह से रेगुलर इंटरवल पे, रेगुलर इंटरवल पे कुछ लाइट एंड डार्क बैंड दिखाई देते हैं। तो बाहर से जब इस पेशी को देखेंगे तो ये कैसी दिखाई देगी? रेखित पेशी दिखाई देगी। तो ये वाला पहले प्रकार की शेप हो गई स्ट्राइटेड। दूसरा मैंने स्पिंडल शेप लिखा है, स्पिंडल तर्कुरूपी। तर्कुरूपी का मतलब क्या है? तर्कुरूपी का मतलब यह है इस तरह की जो दिखाई देगी, बीच में ये न्यूक्लियस आ गया, इसके बाहर जो है इसकी लीमा आ गई, प्लाज्मा लीमा, जिसको हम कहेंगे सार्कोलीमा। और सार्कोलीमा क्या होता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन को मसल्स के कंडीशन में in the case in muscle fibre and muscle cell की आउटर कवरिंग है, उसको प्लाज्मा लीमा के स्थान पे हम सार्कोलीमा कहते हैं। जब हम स्ट्रक्चर ऑफ मसल्स पढ़ेंगे तो उसमें हम इस टर्म को और समझेंगे। ये क्या है? न्यूक्लियस है, और इसके अंदर क्या भरा रहेगा? अरे इसके अंदर क्या भरा रहेगा भाई? इसके अंदर ये सेल के अंदर क्या होता है? साइटोप्लाज्म होता है। लेकिन जो मसल सेल्स होती है उसमें साइटोप्लाज्म को सार्कोप्लाज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? सार्कोप्लाज्म कहते हैं। तो इस तरह की दिखाई देगी। अगर मैं बात करूं कार्डियक मसल्स की, तो कार्डियक मसल्स को ड्रॉ मैं करता हूं यहां पर, तो इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से आपको उसके ब्रांचेज नज़र आएंगे। क्या आएंगे भाई? ब्रांचेज नज़र आएंगे। ये देखिए, ये ब्रांच बन गई यहाँ पर, तो ये ब्रांच बन गई यहाँ पर, ये यहाँ पर, ये यहाँ पर, ये, यानी मोनोन्यूक्लिएटेड है लेकिन ये ब्रांचेस दिखाई दे रही है। तो इस तरह की जो स्ट्रक्चर नजर आएगी वो किस में आएगी? कार्डियक मसल्स में आएगी।
यहां अगर मैं न्यूक्लियस की बात करूं, इन तीनों के अंदर न्यूक्लियस, तो जो ये स्ट्राइटेड मसल्स है इसमें न्यूक्लियस में ढूंढूं तो देखिए यहां न्यूक्लियस मिलेगा, यहां मिलेगा, यहां मिलेगा, जबकि ये सिंगल मसल फाइबर बनाया है मैंने, तो पॉलीन्यूक्लिएटेड होती है। पॉलीन्यूक्लिएटेड क्या होती है? पॉलीन्यूक्लिएटेड। और पॉलीन्यूक्लिएटेड कंडीशंस अगर किसी एनिमल सेल में मिलती है तो उसको हम सिंसियल सेल बोलते हैं। और अगर पॉलीन्यूक्लियस वाली कंडीशन किसी प्लांट सेल में मिलती है तो उसे हम सिनोसाइट्स कहते हैं। तो ये सिंसियल स्टेज किस में मिलेगी? स्ट्राइटेड मसल्स में मिलेगी। और अगर मैं बात करूं इसमें अनस्ट्राइटेड मसल्स की, तो अनस्ट्राइटेड मसल्स है, इसमें न्यूक्लियस कितने होंगे? तो इसमें न्यूक्लियस होता है ओनली सिंगल, सिंगल न्यूक्लियस मिलेगा। और इसमें भी बात करें तो न्यूक्लियस कैसा मिलेगा? सिंगल न्यूक्लियस मिलेगा। Only single nucleus have been seen in the case cardiac muscles. तो ये इसकी न्यूक्लियस वाली स्टेज हो गई। अब बात करते हैं भाई इसका जो फंक्शन है वो मेनली क्या है। तो इसका जो फंक्शन है वॉलेंट्री मसल्स का, आपको पता है ये कहां पे मिलेगी? ये कंकाल में मिलेगी। तो हमारी हड्डियों में जो गति होती है, जो हम गमन करते हैं, वो सारे के सारे के लिए किस कौन रेस्पॉन्सिबल है? कंकाल पेशियां हैं। और इसका क्या काम होगा? जो हमारे आंतरिक अंग है, जैसे आपने कुछ खाना खाया, गले में गया, गले से इसोफेगस में आया, इसोफेगस से वो यहाँ पर स्टमक में आ गया, स्टमक से फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया। तो ये जो ट्रेवल कर रहा है, ये जो ट्रेवलिंग करेगा, उस ट्रेवलिंग करने के लिए, या मैं कहूँ कि आपका जो स्टमक है उसमें भोजन गया तो उसकी जो चर्निंग होगी तो वहाँ पर एक मूवमेंट चलेगा, जिसे कि हम स्टमक का प्रेसेस्टाइल्स मूवमेंट कहेंगे। वो जो प्रेसेस्टाइल्स मूवमेंट इस तरह से होगा, उसको करने के लिए उसकी दीवारों में जो मसल्स होगी उनका काम होगा। और वो दीवारों में जो मसल्स होगी वो कौन सी है? अनस्ट्राइटेड मसल्स हैं। तो ये जो अनस्ट्राइटेड मसल्स है, ये हमारे जो इंटरनल ऑर्गन है उनके अंदर उनके अंदर जो मूवमेंट होगा, जो उनके अंदर गति होगी, जो उनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, जो रिलैक्सेशन होगा, वो काम किसके द्वारा किया जाएगा? अनस्ट्राइटेड मसल्स के द्वारा किया जाएगा। और दूसरी बात, ये दो का काम हो गया। थर्ड वाले का काम अगर आप देखोगे कार्डियक मसल्स का, तो कार्डियक मसल्स का तो आप जानते हो ये एकमात्र ऐसी मसल्स हैं जो जीवन भर काम करती रहती है, कभी नहीं थकती। जिस दिन ये थक गई उस दिन हमारी छुट्टी हो गई। यानी ये समझिए कि हृदय पेशियाँ जीवन भर काम करती रहती है। जब तक ये काम करेगी हृदय क्या है, पंप करता रहेगा। और जिस दिन ही इन्होंने काम करना बंद कर दिया, हृदय ने पंप करना बंद कर दिया, और हृदय पंप नहीं करेगा तो ब्लड का सर्कुलेशन बॉडी में नहीं होगा, और नहीं होगा तो ऑक्सीजन जो है ट्रांसपोर्टेशन वो नहीं होगा, वो नहीं होगा तो सेल के अंदर जो है ऑक्सीडेशन वाला जो प्रोसेस है, एटीपी का जनरेशन है, वो नहीं होगा, वो नहीं होगा तो सेल की जो है, आ, उसको एनर्जी नहीं मिलेगी, एनर्जी नहीं मिलेगी तो सेल डेथ कर जाएगी, सेल डेथ करेगी तो टिश्यू डेथ करेगा, टिश्यू अगर काम नहीं कर रहा, उसकी सेल्स जा रही है काम से, तो फिर वो ऑर्गन काम नहीं करेगा, और ऑर्गन काम नहीं करेगा तो सिस्टम बिगड़ जाएगा, सिस्टम बिगड़ेगा तो पूरी बॉडी खराब हो जाएगी, और बॉडी की किसी को जरूरत नहीं है, सब उठा करके शमशान में ले जाएँगे। तो हम ये कहें कि ये वाली जो सेल है, ये वाली जो सेल है कार्डियक मसल्स, ये कार्डियक मसल्स जीवन भर काम करती रहती है, और इनका काम क्या है, हमारे हार्ट की जो वॉल है, हार्ट में जो चैम्बर है, हार्ट की जो पंपिंग रिएक्शन है, उसको रेगुलर बना के रखना, कंटिन्यू करके रखना। तो ये एक out view of types of muscles के बारे में हमारा आज का वीडियो था। अगले वीडियो में हम इनका जो मेजर डिफरेंसेज है उसको और साथ में structure of muscles, structure of muscles को लेकर के हम अगले वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से एक मसल्स जो है मेड होती है और किस से मिलकर बनी होती है। तो अगले वीडियो तक के लिए आप इंट्रोडक्शन वाला chapter about muscles and types of muscles वाला आप देख सकते हैं और इसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम स्ट्रक्चर ऑफ मसल्स लेके आएँगे, और तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं and then you will be make your own notes in your language. So please continue your study. Thank you for watching. Welcome.